नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये 30 बाई 40 फीट का हाउस प्लान है। तो चलिए इसी के आधार पे कैलकुलेट करके देखते हैं कि 30 बाई 40 फीट के घर का स्लैब ढलाई करने पर लेबर मटेरियल सहित टोटल कितना पैसा लग जाएगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि सीमेंट कितना बैग लगेगा, कितने रुपए का लगेगा, सैंड और aggregate कितना cubic feet लगेगा, कितने रुपए का लगेगा, स्टील यानी कि सरिया कितने किलोग्राम लगेगी, कितने रुपए की लगेगी, और इसके साथ साथ पूरा स्लैब ढलाई करने का लेबर रेट कितना होगा। एक एक करके फुल इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो ये हमारा 30 फीट बाई 40 फीट का हाउस प्लान है और इसी के आधार पर हमने कैलकुलेशन किया हुआ है कि 30 by 40 feet house slab require material, यानी कि 30 बाई 40 फीट के घर में स्लैब ढलाई में लेबर मटेरियल सहित टोटल कितना पैसा लग जाएगा। तो सबसे पहले यदि हम सीमेंट की बात करें तो पूरे स्लैब की ढलाई में 120 बैग सीमेंट लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि स्लैब की ढलाई में 120 बैग सीमेंट लगा। और स्लैब के साथ साथ आप देख सकते हैं कि स्लैब के नीचे कुछ इस तरीके से स्लैब बीम होती है। तो पूरे घर के स्लैब बीम की ढलाई में 14 यानी कि 14 बैग अलग से लगा। तो स्लैब और इसके साथ साथ स्लैब बीम का मिलाकर टोटल 134 यानी कि 134 बैग सीमेंट लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि टोटल हमारा 134 बैग सीमेंट लग गया। और यदि हम 134 बैग सीमेंट के प्राइस की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में हमारे एरिया में 425 रुपये का एक बैग सीमेंट मिल रहा है। तो चलिए गुणा करके देखते हैं कि टोटल कितना पैसा हो गया। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 134 बैग का छप्पन हज़ार नौ सौ पचास रुपये हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। सीमेंट के बाद यदि हम सैंड की बात करें तो पूरे स्लैब की ढलाई में 295 यानी कि दो सौ पंचानवे cubic feet sand लग गया। और स्लैब के साथ साथ स्लैब के नीचे कुछ इस तरीके से जो स्लैब बीम होती है, स्लैब बीम की ढलाई में 34 cubic feet एक्स्ट्रा लगा, यानी कि 34 cubic feet sand यानी कि रेत एक्स्ट्रा लगी। तो चलिए दोनों को कैलकुलेट करके देखते हैं कि टोटल कितना सैंड यानी कि कितना रेत लग गया। तो दोनों का टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि स्लैब और स्लैब बीम की ढलाई में टोटल 329 यानी कि 329 cubic feet sand लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। और यदि हम अपने एरिया में एक cubic feet sand के प्राइस की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में 75 रुपये पर cubic feet के हिसाब से सैंड यानी कि रेत मिल रही है। तो चलिए गुणा करके देखते हैं कि टोटल सैंड का कितना पैसा हो गया। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि चौबीस हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये का हमारा सैंड हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। सैंड के बाद यदि हम aggregate की बात करें तो पूरे स्लैब की ढलाई में 442 cubic feet aggregate लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि 442 cubic feet.
aggregate हमारा स्लैब की ढलाई में लग गया। स्लैब की ढलाई के साथ साथ स्लैब के नीचे कुछ इस तरीके से जो स्लैब बीम होती है, इसकी ढलाई में 51 यानी कि इक्यावन cubic feet aggregate extra लगा। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि स्लैब बीम की ढलाई में इक्यावन cubic feet aggregate अलग से लगा। तो चलिए दोनों का टोटल करके देखते हैं कि टोटल कितना cubic feet aggregate लग गया। तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि पूरे स्लैब बीम की ढलाई में चार सौ तिरानवे cubic feet aggregate लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। नेक्स्ट यदि हम चार सौ तिरानवे cubic feet aggregate के प्राइस की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में हमारे एरिया में सेवेंटी नाइन रुपये पर cubic feet के हिसाब से aggregate मिल रही है। तो चलिए गुणा करके देखते हैं कि चार सौ तिरानवे cubic feet का टोटल कितना पैसा हो गया। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि सैंतीस हजार चार सौ अड़सठ रुपये का हमारा aggregate हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। aggregate के बाद यदि हम स्टील की बात करें तो आप देख सकते हैं कि स्लैब की ढलाई करने से पहले कुछ इस तरीके से स्लैब में स्टील का जाल बनाया जाता है। तो कुछ इसी तरीके का पूरे स्लैब में स्टील जाल बनाने पर एक हज़ार अट्ठावन किलोग्राम सरिया लग गया। यह एक हज़ार अट्ठावन किलोग्राम जो सरिया था वो टेन एम एम का था, ठीक है। स्लैब के साथ साथ आप देख सकते हैं कि स्लैब बीम में कुछ इस तरीके से स्टील लगाई जाती है। तो पूरे स्लैब बीम का मिलाकर दो सौ चौवन यानी कि 254 किलोग्राम स्टील अलग से लगा। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं 254 किलोग्राम स्टील हमारा स्लैब बीम में लगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि स्लैब बीम में कुछ इस तरीके से रिंग लगाई जाती है। तो पूरे स्लैब बीम की रिंग बनाने में 126 किलोग्राम सरिया अलग से लगा। रिंग बनाने के सरिये की यदि हम डाई की बात करें तो 8 एम एम का था। तो चलिए तीनों का टोटल करके देखते हैं कि स्लैब, स्लैब बीम और इसके साथ साथ स्लैब बीम में जो रिंग लगती है सभी का मिलाकर टोटल कितना किलोग्राम स्टील लग गया। तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि स्लैब, स्लैब बीम और स्लैब बीम में जो रिंग लगती है सभी का मिलाकर चौदह सौ अड़तीस किलोग्राम सरिया लग गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि टोटल चौदह सौ अड़तीस किलोग्राम सरिया लगा है। और प्रेजेंट टाइम में यदि हम अपने एरिया में वन किलोग्राम सरिये के प्राइस की बात करें तो सिक्सटी सिक्स रुपये पर किलोग्राम के हिसाब से सरिया मिल रही है। तो चलिए गुणा करके देखते हैं टोटल कितना पैसा हो गया। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि चौरानवे हज़ार नौ सौ आठ रुपये का स्टील यानी कि सरिया हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। स्टील के बाद यदि हम लेबर रेट की बात करें तो पूरे स्लैब की ढलाई करने का जो लेबर कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो थर्टी सिक्स रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हुआ था। थर्टी सिक्स रुपये पर स्क्वायर फीट में कॉन्ट्रैक्टर की शटरिंग थी और इसके साथ साथ स्लैब की जो स्टील बांधी जाती है, स्टील बांधने का जो लेबर चार्ज होता है वो था और स्लैब ढलाई का भी था। तो यदि हम इस 30 फीट बाई 40 फीट के प्लान में स्लैब एरिया की बात करें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक 40 फीट हमारा प्लॉट था और स्लैब की ढलाई करते समय 2 फीट आगे की तरफ निकाला गया और 1 फीट पीछे की तरफ निकाला गया। तो ये 40 फीट से बढ़कर 43 फीट हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर 43 फीट लिख लेते हैं। इनटू प्लॉट एरिया की जो लंबाई थी आप देख सकते हैं कि 30 फीट थी, बट स्लैब ढलाई करते समय 1 फीट इस तरफ निकाला गया, 1 फीट इस तरफ निकाला गया। तो ये 30 फीट बढ़कर 32 फीट हो गया यानी कि 32 फीट हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर 32 लिख लेते हैं।
गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि टोटल 1376 square feet के एरिया में स्लैब की ढलाई हुई है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि टोटल 1376 square feet के एरिया में स्लैब ढाला गया है और एक square feet slab ढलाई का जो रेट हुआ था, जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, थर्टी सिक्स रुपये पर square feet के हिसाब से हुआ था। तो चलिए गुणा करके देखते हैं कि टोटल कितना लेबर रेट हो गया। तो गुणा करने के बाद आप देख सकते हैं कि उनचास हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये टोटल लेबर रेट हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। अब चलिए टोटल करके देखते हैं कि सीमेंट, सैंड, aggregate, Steel और इसके साथ साथ लेबर का 30 by 40 feet house slab ढलाई करने में लेबर मटेरियल से ही टोटल कितना पैसा लग गया। तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि लेबर और मटेरियल मिलाकर दो लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये का खर्च हो गया। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो यदि आप 30 फीट बाई 40 फीट घर का स्लैब ढलाई कराने की सोच रहे हैं तो आप ये मान के चलिए कि लेबर मटेरियल सहित आपका दो लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये का खर्च हो जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।